नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। यह वीडियो आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के हाईलाइट से संबंधित है। इस वीडियो में हम आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के मुख्य बिंदुओं पर बात करेंगे। आज संसद के दोनों सदनों में राष्ट्रपति के अभिभाषण के तुरंत बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 को संसद में पेश कर दिया। केंद्रीय बजट से एक दिन पहले प्रस्तुत किया गया सर्वेक्षण यानी कि Economic Survey अर्थव्यवस्था की स्थिति को रेखांकित करता है और नीतिगत कार्यों के लिए सुझाव की रूपरेखा तैयार करता है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बात यह की थी कि हो सकता है कि इस बार जो आर्थिक सर्वेक्षण आए वह एक वॉल्यूम में आए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। इस बार भी आर्थिक सर्वेक्षण दो खंडों में आया है। पहला समग्र व्यापक आर्थिक और क्षेत्रीय विकास को शामिल करता है, मतलब ये कि मैक्रो Economic और सेक्टोरल डेवलपमेंट को उसमें दिखाया गया है। और दूसरे खंड में रिवाइज्ड स्टैटिस्टिकल अपेंडिक्स को शामिल किया गया है। सर्वेक्षण में यह बात कही गई है कि भारत की जीडीपी 2022-23 में वास्तविक रूप में, मतलब यहां बात हो रही है रियल जीडीपी की, तो वास्तविक रूप में 8 से 8.5% बढ़ने का अनुमान है। सर्वे में यह बात भी कही गई है कि अगर हम आने वाले वर्ष में या आने वाले वित्तीय वर्ष में विकास को देखें तो विकास को किन बातों से समर्थन मिल सकता है, तो यहां पर विकास को जो समर्थन देने की बात की गई है वो मुख्य समर्थन है व्यापक वैक्सीन कवरेज, उसके बाद जो सप्लाई साइड है उसमें सुधार, फिर निर्यात में वृद्धि, और फिर उसके बाद सरकार की जो फिस्कल पॉलिसी है उस फिस्कल पॉलिसी में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसमें वृद्धि। तो ये मुख्य आधार हो सकते हैं आगे आने वाले जो वित्तीय वर्ष है 2022-23 का, उसमें विकास के लिए। अब हम बात करते हैं आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 की मुख्य विशेषताओं पर। अगले वित्तीय वर्ष यानी कि 2022-23 के लिए सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी का जो अनुमान लगाया गया है वो अनुमान लगाया गया है 8 से 8.5% की सीमा। और यहां पर जिस ग्रोथ रेट का प्रोजेक्शन है उसका जो आधार है वह आधार है तेल की कीमत। और इसमें यह बात कही गई है कि जो 8 से 8.5% ग्रोथ रेट का प्रोजेक्शन है वह आधारित है 90 डॉलर के मौजूदा मूल्य के मुकाबले 70 से 75 डॉलर प्रति बैरल पर।
वहीं आगे सर्वेक्षण यह कहता है कि महामारी से कृषि सबसे कम प्रभावित हुआ, जैसा कि पिछले दो वित्तीय वर्षों से हो रहा है। पिछले वर्ष 3.6% बढ़ने के बाद 2021-22 में कृषि क्षेत्र में 3.9% वृद्धि का अनुमान है। वहीं आर्थिक सर्वेक्षण में क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन पर भी बल दिया गया है, मतलब यह कि फसल विविधीकरण को प्राथमिकता देने की बात की गई है, जिसके अंतर्गत तिलहन, दलहन और बागवानी फसलों को शामिल किया गया है। अब हर किसी के मन में महंगाई की बात रहती है, तो Economic Survey ने वैश्विक स्तर पर महंगाई के फिर से उभरने की ओर इशारा किया है और इस महंगाई के पीछे जो कारण बताया है वह है आयातित वस्तुओं का महंगा होना, जिसे हम कहते हैं इंपोर्ट इन्फ्लेशन। उसका कारण यह हो सकता है कि जो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन अभी देखा जा रहा है, अगर वह और बढ़ता है तो फिर इससे जो कच्चा तेल है उसकी आपूर्ति बाधित हो सकती है और अगर उसकी आपूर्ति बाधित होती है तो फिर उसका वैश्विक मूल्य बढ़ सकता है। वहीं आगे सर्वेक्षण में Covid -19 के लिए सरकार के बारबेल दृष्टिकोण के उपयोग के बारे में भी विस्तार से कहा गया है, जिसमें यह कहा गया कि सरकार का जो बारबेल दृष्टिकोण है इससे कमजोर वर्गों, कमजोर व्यवसायों को बेहतर तरीके से लक्षित करना संभव हो गया है, जो महामारी से होने वाले आर्थिक नुकसान को कम करता है। और अगर ये नहीं किया जाता तो फिर ऐसा हो सकता था कि यह आर्थिक नुकसान कुछ ज्यादा ही होता। अगर हम बात करें बारबेल दृष्टिकोण की, तो बारबेल दृष्टिकोण का अर्थ यहां पर यह होता है कि जब भी आप कोई नीति बनाते हैं तो उस नीति के अंतर्गत आप दो प्रकार के दृष्टिकोण रखते हैं। एक दृष्टिकोण रखते हैं लघु अवधि के लिए और एक दृष्टिकोण रखते हैं आप लंबी अवधि के लिए। मतलब ये कि मध्यवर्ती अवधि के लिए कोई भी दृष्टिकोण नहीं होता है। वहीं औद्योगिक क्षेत्र के 11.8% की दर से बढ़ने की संभावना Economic Survey में जताई गई है। सर्वेक्षण में सेवा क्षेत्र में वित्तीय वर्ष 2021-22 में 8.2% की वृद्धि का अनुमान लगाया गया है। वहीं आगे वित्तीय वर्ष 2021-22 में सामाजिक सेवाओं पर खर्च 9.8% बढ़कर 71.61 लाख करोड़ रुपए हो गया है। रही बात सरकार की खपत की, तो सरकार की खपत में महामारी के पूर्व स्तर को पार करते हुए 7.6% की मजबूत वृद्धि का अनुमान है। मतलब ये कि जो सरकार के द्वारा की जाने वाली खपत है उसमें भी वृद्धि हुई है। अगर हम निर्यात की बात करें तो भारत का कुल निर्यात वित्तीय वर्ष 2021-22 में महामारी से पहले स्तर को पार करते हुए 16.5% बढ़ने की उम्मीद है। और रही बात आयात की, तो वित्तीय वर्ष 2021-22 में आयात 29.4% के साथ बढ़ेगी, ऐसा Survey में अनुमान लगाया गया है। Survey में ईएमआई का भी जिक्र है। उसमें यह बात कही गई है कि एक तो महामारी की स्थिति और इस महामारी में नौकरी की अनसर्टेनिटी या अनिश्चितता लोगों को ईएमआई से सावधान कर रही है। अब हम बात करते हैं रेलवे की। तो रेलवे को लेकर Economic Survey में यह बात कही गई है कि अप्रैल से नवंबर 2021 तक पैंसठ हजार एक सौ संतावन करोड़ रुपए का पूंजीगत व्यय किया गया है, मतलब यह कि कैपिटल एक्सपेंडिचर किया गया है। वहीं चालू वित्त वर्ष में पूंजीगत व्यय परिव्यय मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर 2.15 लाख करोड़ रुपए है, जो 2014 के स्तर का 5 गुना है। वहीं आगे सर्वेक्षण में यह बात कही गई है कि आने वाले वर्षों में रेलवे में पूंजीगत व्यय और बढ़ेगा और राष्ट्रीय विकास के लिए रेलवे एक इंजन के रूप में कार्य करेगा। अब अगर हम बात करें स्टार्टअप इकोसिस्टम की, तो उसका भी जिक्र Economic Survey में किया गया है। उसमें यह बात कही गई है कि अमेरिका और चीन के बाद भारत के पास दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है। अब यह बात कि कैसे भारत में बेहतर स्टार्टअप इकोसिस्टम है, तो उसके लिए कुछ आंकड़े पेश किए गए। उन आंकड़ों के अनुसार अप्रैल 2019 और दिसंबर 2021 के बीच दिल्ली में जहां 5000 नए स्टार्टअप देखे गए, जबकि इसी अवधि में बंगलुरु में 4514 स्टार्टअप सामने आए। वहीं भारत में 2021 में 40 कंपनियां यूनिकॉर्न श्रेणी में शामिल हुई। यूनिकॉर्न श्रेणी का क्या मतलब है कि वह कंपनी जिसका मूल्य एक बिलियन डॉलर से अधिक है, और यह एक रिकॉर्ड है। अप्रैल नवंबर 2021 में 75 आईपीओ इशू के द्वारा लगभग 90,000 करोड़ रुपए जुटाए गए, जबकि 2020 में इसी अवधि में 29 कंपनियों के द्वारा लगभग 15,000 करोड़ रुपए ही जुटाए गए थे। आईपीओ का मतलब यहां पर है कि जब कोई कंपनी पहली बार शेयर बाजार में अपने शेयर को जारी करती है। वहीं आगे अगर हम भुगतान संतुलन के पक्ष की ओर देखें तो Economic Survey में यह बात कही गई कि विदेशी मुद्रा का उच्च स्तर, दूसरा कि करंट अकाउंट डेफिसिट का कम होना, और तीसरा पूंजी का जो हमारा इंटरनल फ्लो हुआ उसके कारण भुगतान संतुलन की स्थिति सही बनी रही। फिर आगे शेयर बाजार के लिए Economic Survey में यह बात कही गई है कि कुल नेशनल स्टॉक एक्सचेंज टर्नओवर में इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स की हिस्सेदारी बढ़कर चौवालीस दशमलव सात फीसदी हुई है, मतलब पैंतालीस फीसदी हो गई है। और अप्रैल से नवंबर 2021 के बीच 2 लाख व्यक्तिगत डीमैट खाते जोड़े गए। सर्वेक्षण में यूपीआई के अंतर्गत लेन देन पर भी प्रकाश डाला गया है, जिसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि यूपीआई के द्वारा लेन देन में काफी वृद्धि देखी गई है 2021-22 की अवधि में।
वहीं सर्वेक्षण में मुद्रा और बैंकिंग के अंतर्गत यह बात कही गई है कि बैंकों में दर संचरण मतलब रेट ट्रांसमिशन निजी क्षेत्र के बैंकों की तुलना में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की अधिक रही है। इसका अर्थ यहां पर क्या है? रेट ट्रांसमिशन का सीधा सा अर्थ यहां पर यह है कि अगर केंद्रीय बैंक यानी कि आरबीआई रेपो रेट में अगर कमी करती है तो फिर इस कमी के बाद जो बैंक हैं वह जब अपने ग्राहकों को ऋण देती है तो वह भी ऋण में जो ब्याज दर तय किया जाता है उसमें भी कमी करेगी। इसको कहते हैं रेट ट्रांसमिशन। वहीं आगे हाउसिंग सेक्टर के संदर्भ में यह बात कही गई है कि कई राज्यों की ड्यूटी को कम करने के कारण Covid -19 की इस मंदी के बाद आवास की बिक्री में वृद्धि होने की उम्मीद है। Economic Survey में नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन पर होने वाले जो खर्चे हैं उसकी भी बात की गई है। उसमें यह बात कही गई है कि अगर एग्रीगेट पाइपलाइन प्राइस की बात की जाए तो इसके लगभग तिरासी प्रतिशत हिस्से पर पांच क्षेत्रों का कब्जा है। वो पांच क्षेत्र कौन-कौन से हैं? वो पांच क्षेत्र हैं सड़क, रेलवे, बिजली, तेल और गैस पाइपलाइन और दूरसंचार। और इन सब में सबसे ज्यादा जो प्राइस है वो किसका है? सड़क का सत्ताईस प्रतिशत, उसके बाद रेलवे का पच्चीस प्रतिशत, उसके बाद बिजली का पंद्रह प्रतिशत, फिर तेल और गैस पाइपलाइन का आठ प्रतिशत और फिर टेलीकम्युनिकेशन का छह प्रतिशत। Survey में पिछले वर्ष में घाटे और ऋण संकेतकों में वृद्धि के बाद 2021-22 में सरकार का प्रदर्शन वित्तीय अनुशासन और मजबूती पर सुधरा है, इसकी भी बात कही गई है। और फिर अंत में Survey में जो क्लाइमेट एक्शन लिया जा रहा है उस पर भी प्रकाश डाला गया है। उसमें यह बात कही गई है कि भारत सहित अन्य विकासशील देशों के सफल जलवायु कार्रवाई के लिए क्लाइमेट फाइनेंस या जलवायु वित्त काफी महत्वपूर्ण रहेगा। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के प्रमुख पहलुओं पर एक नजर डाली है। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए नई-नई जानकारियों के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.